हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का Unacademy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं Sahil Charaya तहे दिल से आपका स्वागत करता हूं। सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार, जय श्री राम, राधे राधे, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब गाइस? एंड उम्मीद करूंगा आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे। And this is the session of computers, जिसमें हम RBI ASSISTANT या अपकमिंग आपके एग्जामिनेशन के लिए कंप्यूटर को कवर कर रहे हैं, प्रॉपरली टारगेट करने की कोशिश कर रहे हैं आपके एग्जाम के लिए। और ये सारे क्वेश्चन आपके टॉपिक वाइज चल रहे हैं, A to Z complete batch है आपका अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए। नियर अबाउट मैंने आपको जो प्रोमिस किया है that is 45 plus session आपके होंगे इस पूरे सेशन या कोर्स के थ्रू। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं, प्रॉपरली कवर करते हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। I am also verified educator on Unacademy. तो Unacademy ऐप को ओपन करके Sahil Charaya सर्च करिएगा और फॉलो कर लीजिएगा, जिससे मेरे फ्री सेशन की डिटेल आपको मिलती रहेगी। सुबह आठ बजे हमारा फ्री सेशन चलता है, तो उसे आप कवर कर सकते हैं। और Unacademy Combat एग्जाम होने वाला है इस संडे, तो एनालिसिस के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये टेस्ट जरूर देना है। प्लस आपके लिए स्कॉलरशिप भी रहेगी। प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से होता है 36 question, math, reasoning, English, 50 minute का आपके पास समय होता है क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। और अब से आप जो Unacademy Combat है वो वेब पर भी दे पाओगे, वेबसाइट पर भी दे पाओगे एप्लीकेशन के साथ साथ। और इसके लिए आपको जो लिंक है रजिस्ट्रेशन के लिए वो आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कोड यूज कर सकते हो ERLIVE, ठीक है। तो ये आपको जरूर जरूर टेस्ट देना है, हर संडे का मॉड्यूल बनाना, सुबह 10 बजे हर संडे होता है, तो ये टेस्ट अपने को देना ही देना है एनालिसिस फेज के लिए कि कितना अच्छा हम परफॉर्म कर रहे हैं। तो कल अपनों ने 120 तक क्वेश्चन कवर कर लिए थे। इस सीरीज में मेरा टारगेट है आपको 2000 प्लस क्वेश्चन को कवर करवाना, तो उसी वे में हमें यहाँ मार्किंग मिलेगी जो अपने कवर करते जाएंगे। तो क्वेश्चन आपके पास, the advantage of com are its dash and dash. Com मतलब आपके कंप्यूटर की एडवांटेज क्या क्या हो सकते हैं वो आपको बताना है। आ, रोशन आरबीआई का जो नोटिफिकेशन है वो आपका अक्टूबर लास्ट या नवंबर फर्स्ट वीक में आपको मिल जाएगा, और उसका एग्जामिनेशन जो मेंस का है वो आपका जनवरी और फरवरी में होने के चांसेस हैं।
मोक्ष, मेरा जो थ्योरी का कंटेंट है वो अनअकैडमी प्लस पर अवेलेबल है, ठीक है। यहाँ मैं आपको विद डिटेलिंग सारी चीजें करवा रहा हूँ। ओके इंदिरा, आप क्वालिटी सही करिए अपनी सेशन की, ठीक है, उससे आपका कवर हो जाएगा। एडवांस सेटिंग पर जाकर 720 पिक्सल पर कर लीजिए या 360 पर कर लीजिए। तो ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा, compact size, speed and readability. Next, the BIOS is the abbreviation of, यानी कि बायोस की आपको फुल फॉर्म बतानी है। यस शिवम यू कैन, क्योंकि अब से आपको पता है कि सीईटी आपका आने वाला है, तो आप अनअकैडमी पर कॉम्बो ले सकते हैं बैंक और एसएससी का कंबाइंड, जिससे आप दोनों की प्रिपरेशंस एक साथ कर पाएंगे। अगर आप बिगिनर हैं तो वहां से आपको प्रॉपरली मिल जाएगा। ओके ओके मोक्ष, तो बायोस की फुल फॉर्म है basic input output system. Computer को स्टार्ट करने के लिए ये हमारा हेल्पफुल होता है, जिसमें दो प्रोसेस आ जाती हैं, पोस्ट और बूटस्ट्रैप लोडर, ठीक है। Post that is power on self test, ये चेक करता है कि whether the component of computer connected properly और नॉट, पोस्ट की process. Which printer is very commonly used for desktop publishing? Shivam देखिए, चार सब्जेक्ट तो कॉमन मानकर चलिए, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके, ये तो होंगे ही होंगे, प्लस एसएससी का कंटेंट उसमें आपका जुड़ेगा। रोशन, आप इस चैनल पर जाएंगे तो प्लेलिस्ट के अंदर आपको मेरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, no worry about that. Which printer is very commonly used for desktop publishing? तो डेस्कटॉप पब्लिशिंग के लिए जो आपकी कॉमनली प्रिंटर यूज होते हैं वो है लेजर प्रिंटर। डेस्कटॉप पब्लिशिंग का मतलब है नॉर्मल ऑफिस में सबसे ज्यादा यूज होता है वो लेजर प्रिंटर आपका यूज होता है। इंकजेट यूज नहीं होता है, वाई? क्योंकि इंकजेट में पहली बात कलर प्रिंटर के लिए मेनली यूज होता है, दूसरा लिक्विड इंक का यूज होता है। तो लिक्विड इंक क्या है, जल्दी सूख जाती है, इसलिए लेजर इंक का हम यूज करते हैं जिसमें पाउडर इंक आपकी यूज में होती है। आईबीएम 1401 बताइएगा सही उत्तर क्या होगा। माधव मुझे बताइएगा, एमबीए आईटी आपका मेजर सब्जेक्ट था या माइनर सब्जेक्ट था? अगर आपका वो मेजर सब्जेक्ट है देन यू कैन, क्योंकि वो पोस्ट ग्रेजुएशन में कंसीडर होता है। IT is a major subject of your MBA, then you can definitely apply for SOIT officer.
तो IBM 1401 जो है वो सेकंड जनरेशन का कंप्यूटर है, ठीक है। दोनों अपने अपने लेवल पर हार्ड हैं शिवम, अपनी कंपैरिजन ऐसे नहीं कर सकते कि बैंक ज़्यादा हार्ड या एसएससी, दोनों के सिलेबस में डिफरेंस है, तो अपनी लेवल पर दोनों ही अच्छे एग्जामिनेशन है, ठीक है। और अगर आप प्रिपेयर करोगे अच्छे से तो सब कुछ आप अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। तो IBM 1401 सेकंड जनरेशन का कंप्यूटर है, नेपाल में बनाया गया कंप्यूटर है और मेन फ्रेम कंप्यूटर है। ये मैंने आपको परसों की क्लास में कवर करवाया था। इस सीरीज को आपको कंप्लीट करना है हर एक क्वेश्चन को अच्छे से कवर करने के लिए। लगभग सारे topic basic to advance level सारे कवर हो जाएंगे। Most of the first generation computer were, first generation के कंप्यूटर कौन से हैं? Madhav, according to me you are apply for that. तो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर थे आपके स्पेशल पर्पस, वो जनरल पर्पस की तरह नहीं थे जैसे हम आज के टाइम पे यूज करते हैं, लाइक हम गेमिंग भी कर लेते हैं, वर्ल्ड Ms वर्ड भी यूज कर लेते हैं उसमें डॉक्यूमेंट एडिट करने के लिए या फोटो एडिट करने के लिए फोटोशॉप भी यूज कर लेते हैं, तो वो नहीं होता था फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर में। तो they are special purpose computer. Floppy disk typically in diameter, floppy disk का टिपिकली डायमीटर क्या रहता है वो आपको बताना है। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा सा चेंज किया है, क्वेश्चन में गलती थी, यहाँ 3.5 ऐड किया है। अब आपको आंसर देना है, सही आंसर क्या होगा। तो वो है आपका ऑल ऑफ दी, सारे के सारे डायमीटर आपके अवेलेबल हैं, ठीक है। 3.5 की कैपेसिटी होती है 1.44 MB, 5.25 की होती है आपकी 1.2 MB कैपेसिटी, और 8 इंच की कैपेसिटी होती है दैट इज 100 KB। तो ये तीन साइज में अवेलेबल होती है, तीनों ध्यान में रखने हैं आपको, 3.5 B, 5.25 B और 8 B, इंचेस में रहता है। The output quality of a printer is measured by, the output quality of printer is measured by, तो यहाँ पर अगर अपनी बात करें, ये होता है रेजोल्यूशन, इसके लिए रेजोल्यूशन देखा जाता है, तो वो होती है डीपीआई के अंदर dot per inch, not dot per square inch. जो मेनली ध्यान रखना है that is dot पर, पर इंच। आराम से शिवम कर सकते हो स्विच आप, कोई दिक्कत ही नहीं है। In a computer dash is capable to store single binary bit. Single binary bit को स्टोर करने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है सिंगल बाइनरी बिट को? यस माधव, तभी बहुत रेयर ही मैं सुनता हूं एमबीए इन आईटी। तो आपका सही आंसर होगा फ्लिप फ्लॉप। फ्लिप फ्लॉप क्या करती है? सिंगल बाइनरी बिट को स्टोर करती है। दैट कैन बी जीरो और वन, दोनों में से कोई भी हो सकती है। रजिस्टर जो होता है that is the combination of flip flop, flip flop का कॉम्बिनेशन होता है। डीएमए की फुल फॉर्म क्या है ये आपको बताना है। What is the full form of DMA? DMA की फुल फॉर्म क्या होती है? डीएमए की फुल फॉर्म होती है डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस, जिसके एग्जाम्पल में आपके पास आ जाता है like hard disk, floppy disk, magnetic disk, ये आपका आ जाता है डीएमए के एग्जाम्पल के अंदर। सिक्वेंशियल एक्सेस में किसका यूज होता है? सिक्वेंशियल एक्सेस में हम यूज करते हैं मैग्नेटिक टेप और कैसेट टेप। ये मोस्ट मोस्ट एग्जाम्पल है जो आप कवर कर सकते हैं। उसमें आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है Madhav, no issue at all. तो उसमें ग्रेजुएशन मांगी है तो ग्रेजुएशन के बेस पर भर दो या पोस्ट ग्रेजुएशन के बेस पर कर दो, कोई दिक्कत नहीं। CDMA that is code division multiple access, mobile communication में आप यूज करते थे। Who invented integrated circuit, IC के इन्वेंटर कौन है वो आपसे पूछा है।
Who is the inventor of IC? IC के इन्वेंटर कौन है? तो आईसी के इन्वेंटर हैं Jack Kilby and Robert Noyce, दोनों के दोनों। 1950 में इसका इन्वेंशन हुआ था आईसी का। और ये किसकी बनी होती है? सिलिकॉन की बनी हुई होती है। और सिलिकॉन वैली के नाम से किसे जाना जाता है? इंडिया का Bengaluru. Operating system editors and debugger comes under, operating system editors and debuggers comes under, ये किसके अंडर आते हैं ये आपको बताना है। तो एक आपको ऐसा दिया गया है नाम जिससे आप कंफर्म कर सकते हैं, वो है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ऑपरेटिंग सिस्टम आपका क्या है? System software. अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि सर एडिटर क्यों? तो एडिटर में आपके पास नोटपैड आ जाता है, ठीक है, आपके पास वर्ड पैड आ जाता है, ये भी आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर ही हैं, यूटिलिटी के अंदर आते हैं ये आपके। One computer that is not considered a portable is, जो पोर्टेबल नहीं है वो आपको बताना है, जो कंप्यूटर आपका पोर्टेबल नहीं है वो आपको बताना है। तो आपका सही आंसर जो होगा वो मैं आपको बता देता हूं, सही आंसर है आपका mini computer. Mini computer portable नहीं है, ठीक है जी। Next, which of the following is not an electronic computer? कौन सा इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर नहीं है? Which of the following is not an electronic computer? तो क्वेश्चन में गलती है, सारे के सारे इलेक्ट्रॉनिक हैं। What is the name of the display feature that highlights are of the screen which require operator attention? जिसमें हम यूजर को अटेंशन देने की जरूरत है वो कौन सा है? According to me Deepak, you are eligible. बाकी फिर भी मैं आपको चेक करके बता दूंगा। ये ऐसे केस बहुत रेयर आते हैं जिसमें ट्वेल्थ ना की हो। Definitely I will check it out and get back to you on this question tomorrow.
आपका सही उत्तर होगा रिवर्स वीडियो। जब वीडियो आपकी रिवर्स में चलती है तब हमें ज्यादा अटेंशन की जरूरत पड़ती है। Which is the largest computer, इनमें से सबसे लार्जेस्ट कंप्यूटर कौन से हैं वो आपको बताना है। तो आपका सही आंसर जो होगा वो होगा super computer, option number D. ठीक है, सुपर कंप्यूटर क्यों होगा? क्योंकि सबसे लार्जेस्ट, सबसे ज्यादा कॉस्टली एंड सबसे ज्यादा पावरफुल यही कंप्यूटर हैं। Which of the following are the best unit of data on external storage device? External storage device पर best unit of data क्या है ये आपको बताना है। Byte, byte. The personal computer industries was started by, जो पीसी है वो इंडस्ट्री किसके द्वारा आपकी स्टार्टेड की गई है वो आपको बताना है। The personal computer industry was started by IBM, International Business Machine, full form है आपकी आईबीएम की। जो ये नाम रखा गया था ये रखा गया था 1924 के अंदर। What is meant by dedicated computer? Dedicated computer का मतलब क्या है ये आपको बताना है। What is meant by dedicated computer?
Which are assigned only and only one task. तो डेडिकेटेड नाम से ही हमें यह समझ में आ जाता है कि इसका मतलब क्या होगा। Which programming language are classified as low level language? कौन से इनमें से लो लेवल लैंग्वेज है वो आपको बताना है। तो मेनली जो लैंग्वेज है वो दो टाइप की होती है आपकी, एक होती है लो लेवल, दूसरी होती है आपकी हाई लेवल। लो लेवल में भी दो आ जाती हैं आपकी, मशीन लैंग्वेज जो कंप्यूटर अंडरस्टैंडेबल है, और दूसरी आ जाती है असेंबली लैंग्वेज जो यूजर अंडरस्टैंडेबल है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, दैट इज असेंबली लैंग्वेज। और आपके लिए एसओआईटी ऑफिसर के लिए नया बैच भी शुरू हुआ है अभी 20 अक्टूबर से दोपहर साढ़े तीन बजे, इसे आप कवर कर सकते हैं। आज यहाँ पर हम DBMS से शुरुआत करेंगे, तो आप इस सेशन को आज लगा सकते हैं साढ़े तीन बजे, जो आपके लिए काफी बेनिफिटेड रहेगा। What was main disadvantage of vacuum tube? Vacuum tube की मेन डिसएडवांटेज क्या है वो आपको बताना है। वैक्यूम ट्यूब की मेन डिसएडवांटेज क्या है वो आपको बताना है। तो वैक्यूम ट्यूब की मेन डिसएडवांटेज जो है वो है आपकी हीट प्रोड्यूस करती है और ब्रंट आउट हो जाती है। वैसे देखा जाए तो सारी की सारी डिसएडवांटेज ही हैं, ठीक है। तो एक यहां पर आपको पिक करने की, बिल्कुल अजय आप ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी प्लस पर, मेरे थ्योरी और प्रैक्टिस बैच चलते हैं डिटेलिंग के साथ। और अनअकैडमी प्लस पर आने के लिए आप ERLIVE code use कर सकते हैं for maximum rebate and discounts. Register which are partially visible to user and used to hold conditionals are known as. जो कंडीशनल स्टेटमेंट को रखते हैं वो रजिस्टर क्या कहलाते हैं। और आप सभी लोग अनअकैडमी पर मुझे फॉलो भी कर लीजिएगा, लिंक आपका कमेंट सेक्शन में पिन कर रखा है, क्लिक करने के बाद फॉलो कर लीजिएगा ताकि सभी मेरे सेशंस की डिटेल्स आपको मिलती रहे। तो वो कहलाता है आपका flag register. Option number D आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा।
जो फ्लैग रजिस्टर है वो कंडीशनल स्टेटमेंट को रखते हैं। पीसी है प्रोग्राम काउंटर, जो प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन को देखता है, और मेमोरी एड्रेस रजिस्टर एड्रेस को होल्ड करके रखता है। Which is not a computer of first generation, जो फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर नहीं है वो आपको बताना है। तो दो आंसर हैं यहां पर, क्वेश्चन में गलती है, दो आंसर आपके यहां सही हैं। IBM 360 and 1401, ये थर्ड जनरेशन का है, ये सेकंड जनरेशन का है, तो ये दोनों आपके सही आंसर होंगे, क्वेश्चन में गलती है। Who invented vacuum tube? Vacuum tube का इन्वेंशन किसने किया है वो आपसे पूछा है। वैक्यूम ट्यूब का इन्वेंशन किसने किया है वो आपसे पूछा है। तो वैक्यूम ट्यूब का इन्वेंशन किया है ली दे फॉरेस्ट ने, और इसने जो फर्स्ट वैक्यूम ट्यूब बनाया था उसका नाम था ओडियोन। वैसे दो इन्वेंटर माने जाते हैं वैक्यूम ट्यूब के, एक हैं जॉन एम्ब्रोस फ्लेमिंग और दूसरे हैं ली दे फॉरेस्ट, जो आपसे ऑप्शन में दिया गया। और याद मैंने करवा रखा है इसको, फॉरेस्ट में आग लग गई, फ्लेम हो गई, इसे याद कर सकते हैं अपने से। An approach that permit the computer to work on several program instead of one is known as. An approach that permits the computer to work on several program instead of one is, उसे क्या बोला जाता है वो आपको बताना है। That is known as overlapped processing. So, who suggested stored program concept? Stored program का कॉन्सेप्ट किसने दिया था वो आपसे पूछा गया है। स्टोर्ड प्रोग्राम का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? Very important and simple question. उन्होंने उन्हें फादर ऑफ कंप्यूटर आर्किटेक्चर भी बोला जाता है।
वो हैं आपके जॉन वॉन न्यूमैन। फिर आपसे पूछा जाता है first computer which used stored program concept, वो पहला कंप्यूटर जिसमें स्टोर्ड प्रोग्राम का यूज किया गया था उसका नाम आप दे सकते हो मैनचेस्टर बेबी, या फिर आप दे सकते हो एडसेक। ये आपके आंसर बनेंगे, मैनचेस्टर बेबी एडसेक, जो बनाया था विकलिस मोरिस ने। यस सुष्मिता, मेरा कंप्लीट कोर्स आपको मिल जाएगा अनअकैडमी प्लस पर, ठीक है। उसकी टाइमिंग मैं आपको भी बता देता हूं आरबीआई के लिए अगर आप कवर करें। और इस बार आरआरबी में बहुत अच्छा शानदार रिस्पॉन्स रहा है। आउट ऑफ 20, 18 मार्क्स भी स्टूडेंट के आए हैं आरआरबी पीओ मेंस का जो आपका भी रिजल्ट आया उसके अंदर, और जित भी कैंडिडेट ने क्लासेस लगाई थी शानदार रिस्पॉन्स है उन सभी का। सीपीयू कंसिस्ट ऑफ, सुष्मिता अभी बता देता हूं आपको, जस्ट 150 नंबर क्वेश्चन पर डिटेल दे देता हूं कौन कौन सी क्लासेस लगानी है और कैसे लगानी है। The CPU consist of, CPU में क्या क्या होता है, very simple question. The CPU consist of CU, ALU and primary storage यानी कि एमयू, ये तीन चीजें होती हैं आपकी सीपीयू में। The notable feature like keyboard, monitor, GUI were developed in, तो जीयूआई से हम यहां पर अपना आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं कि किस जनरेशन में ये आए होंगे। आपका सही उत्तर होगा दैट इज फोर्थ जनरेशन, क्योंकि जीयूआई दे रखा है, जीयूआई बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम आपके फोर्थ जनरेशन में आए थे, तभी हम प्रॉपरली मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस का यूज कर पाएंगे। यूनिवैक की फुल फॉर्म क्या है? वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन, बताइएगा सही उत्तर क्या होगा।
यूनिवैक की फुल फॉर्म क्या है? यूनिवैक की फुल फॉर्म है यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर, जो कि बनाया था एकर्ट एंड मोचली ने। This is the first general purpose electronic computer. And plus batch की डिटेल दे देता हूं, अगर आप अनअकैडमी प्लस पर प्रॉपरली पढ़ना चाहते हैं तो एक तो 7 पीएम पर अपना बैच चल रहा है, theory batch, comprehensive batch for computer awareness, जो कि रेगुलर चलेगा। इसके मैं आपको बता देता हूं, आपके पांच से छह पार्ट आएंगे अलग अलग, हर पंद्रह दिन में मेरा नया पार्ट आता है। सेकंड पार्ट को अभी अपनों ने शुरू किया है 20 अक्टूबर से, तो इसे आप कवर कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरा आपका सुबह 10 बजे प्रैक्टिस बैच चल रहा है, ठीक है, जिसमें मैं टॉपिक वाइज क्वेश्चन कवर करवा रहा हूं। और मैं पहला टारगेट बता देता हूं आपको, सिर्फ कंप्यूटर फंडामेंटल के हम 750 प्लस क्वेश्चन कवर करने वाले हैं। इसी तरह से अगले भी टारगेट आपको बता दूंगा। टोटल नंबर जो क्वेश्चन होंगे प्रैक्टिस बैच में, that is near about 3500 plus, 3500 plus question मैं आपको कवर करवाऊंगा, ठीक है। और अरविंद प्लस के लिए अलग अलग मंथली सब्सक्रिप्शन है, आपके पास ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेरी क्लासेस मिलेंगी। अगर आप ज्वाइन करते हो प्लस को किसी भी एग्जाम के लिए, किसी भी एग्जाम के लिए, like SBI PO, SBI clerk, IBPS clerk, SOIT officer, आपको सभी आप एक्सेस कर पाओगे। तो मंथली है, वन ईयर का सबसे ज्यादा बेस्ट रहता है, सस्ता पड़ता है, पाँच सौ रुपये पर मंथ पड़ता है वो लगभग। और अगर आप ERLIVE code use करेंगी तो आपको उसके ऊपर डिस्काउंट भी मिल जाएगा, तो आप वो कवर कर सकते हैं Arvind. And this is the right time guys. RBI का एग्जाम आपका जनवरी फरवरी में होने वाला है, वहां आपके 40 मार्क्स का आपका कंप्यूटर आएगा। एंड डेफिनेटली श्योर that आप अच्छे से प्रिपेयर करते हैं कंप्यूटर को, 35 प्लस मार्क्स जनरेट कर सकते हैं। तो हल्के में नहीं लेना है इस बार कंप्यूटर को आपको, ठीक है, जिससे आप इसे आ, अच्छे मार्क्स जनरेट कर सकते हो, ठीक है। और आरआरबी, आरआरबी क्लर्क दोनों में स्टूडेंट ने काफी अच्छे किए, आउट ऑफ 40 38 प्लस स्टूडेंट के अटेम्प्ट हैं जो रेगुलर बेसिस पर क्लासेस लगाते हैं। तो कंप्यूटर को मुझे पता है कि बहुत ज्यादा बेचारा सब्जेक्ट कंसिडर किया जाता है कि कर लेंगे यार, ये तो लास्ट में एक महीने में हो जाएगा, हजार क्वेश्चन पढ़ूंगा तो हो जाएगा। लेकिन अगर आप पीओ का लेवल देखते हो, लास्ट ईयर के लेवल्स देखते हो, तो शानदार आपका रिस्पॉन्स होने। यस, आरबीआई प्रीलिम्स जो है दिसंबर लास्ट या जनवरी फर्स्ट वीक, और जो मेंस है that is in January last या फरवरी फर्स्ट वीक। ये चांसेस है सुष्मिता, इस मंथ या नेक्स्ट मंथ आपके पास शुरुआत में इसका आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। And that is a very great opportunity कि आरबीआई के लिए आप प्रिपेयर करें, क्योंकि आरबीआई के आप साथ जुड़ रहे हैं, चाहे असिस्टेंट के रूप से प्रमोशन पॉलिसीज काफी अच्छी हैं, सैलरी स्ट्रक्चर काफी अच्छा है, आपको सिटीज के अंदर जॉब मिलती है, that is a very great opportunity RBI also. Which is the highest form, इनमें से हाईएस्ट फॉर्म कौन सी है वो आपको बताना है। Which is the highest form, highest form किसकी है वो आपको बताना है। तो हाईएस्ट फॉर्म है नॉलेज की। देखिए डाटा को प्रोसेस करके इंफॉर्मेशन बनाई जाती है, इंफॉर्मेशन से हम नॉलेज बनाते हैं। Option number C is the right answer. Who is credited with the idea of using punch card to control pattern in weaving machine? Punch card का आइडिया किसने दिया था वो आपसे पूछा है। पंच कार्ड का आइडिया किसने दिया था वो आपसे पूछा है। तो अगर यहां पर देखा जाए आइडिया या कॉन्सेप्ट ऑफ पंच कार्ड वो दिया था जैकार्ड लूम ने। और इन्वेंटर ऑफ पंच कार्ड कौन कहलाते हैं? वो है आपके हरमन होलरिथ। तो ऑप्शन नंबर डी यहां पर आपका सही उत्तर हो जाएगा। What is an interpreter? Interpreter के बारे में सही स्टेटमेंट क्या है वो आपको बताना है।
तो इंटरप्रेटर के बारे में सही स्टेटमेंट है, ये लाइन बाय लाइन कन्वर्ट करता है हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में। Which is a semiconductor memory, इनमें से सेमीकंडक्टर मेमोरी कौन सी हो सकती है वो आपको बताना है। इनमें से सेमीकंडक्टर मेमोरी कौन सी हो सकती है वो आपको बताना है। तो वो हो सकती है स्टेटिक या डायनेमिक, दोनों हो सकती हैं। RJ45 UTP cable has dash cable. RJ45 जिसकी फुल फॉर्म होती है registered jack 45 unshielded twisted pair. तो उसमें आपकी टोटल जो वायर होती हैं वो होती हैं आठ, और टोटल जो आपके पेयर बन जाएंगे वो पेयर बन जाएंगे आपके चार। Option number C is the right answer. Which of the following is not a valid size of floppy disk? तो मैंने अभी आपको फ्लॉपी डिस्क के तीन साइज बताए थे। अभी मैंने आपको फ्लॉपी डिस्क के तीन साइज बताए थे। आपको बताना है कौन सा वैलिड साइज नहीं है, कौन सा वैलिड साइज नहीं है। तो जो नहीं है वो है आपका 5.5, 8 होता है, 5.25 होता है, 3.5 होता है। The earliest calculating devices are, earliest calculating device कौन सी थी वो आपको बताना है। अर्लीएस्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस कौन सी थी वो आपको बताना है। वो थी अबेकस, जिसके इन्वेंटर थे टिम क्रैमनर। इसका जापानीज नेम जो है वो है सैरोबन।
World length of personal computer, तो लेटेस्ट कौन सी यूज होती है वो बता दो। वर्ल्ड लेंथ ऑफ कंप्यूटर की लेटेस्ट कौन सी यूज होती है वो आपको बताना है। तो वो है जी आपकी 64 बिट्स। आजकल हम 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम का मैक्सिमम यूज करते हैं। What was the first computer to perform all calculation using electronics? Electronic आपको बताना है सही उत्तर क्या होगा। वेरी सिंपल क्वेश्चन, आराम से कवर कर सकते हो। आपका सही आंसर क्या होगा? ABC, Atanasoff Berry computer. A directly accessible appointment calendar is feature of a dash of a resident package. किसका फीचर है ये आपको बताना है। ये आपका RRB, RBI, NABARD, ECGC, state level cooperative bank सभी एग्जाम के लिए Neeraj computer awareness. IBPS clerk और ibps po, sbi clerk, sbi po, इन चारों में आता है कंप्यूटर एप्टीट्यूड, जिसकी क्लासेस आपके प्री के एग्जामिनेशन के बाद यहां पर मैं आपको कवर करवा दूंगा। तो ये आपकी हैं मेमोरी के सारे के सारे फीचर, ये है मेमोरी के सारे के सारे फीचर। तो आज के लिए नंबर ऑफ क्वेश्चन अपने इतने ही कवर करते हैं। अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो आप डेफिनेटली लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ डिटेल शेयर करिए। डेली साढ़े ग्यारह बजे हमारा सेशन होता है, इसे आपको कवर करना है मंडे टू सैटरडे, ठीक है। और अब आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कि अगर आप प्रॉपरली प्रिपेयर करना चाहते हैं अनअकैडमी पर, ऐप पर, तो आपके बहुत सारे नए बैच शुरू हो रहे हैं 27 अक्टूबर से, जिसे आप प्रॉपरली टारगेट कर सकते हैं। And this is the best platform for bang, Bank exam preparation special class की टाइमिंग है वो है आपकी सुबह आठ बजे, अभी जो चल रही है। कल सैटरडे है तो कल मैं आपकी दो तीन स्पेशल क्लासेस लूंगा, तो Unacademy पर आप मुझे फॉलो कर लीजिए, वहां पर आपको बहुत सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। मेरी जो क्लासेस होती हैं वो अपडेट रहती हैं वन वीक की, ठीक है। That's great Neeraj. Jharkhand में जो कंप्यूटर अवेयरनेस है उसके लिए आप प्रिपेयर कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। Then अगर अपनी बात करें, बेस्ट एजुकेटर के द्वारा आपको सारी चीजें मिलेंगी जिसे आप टारगेट कर सकते हो। रणवीर बैच आपको मिल जाएगा, रणविजय सीटी बैच मिल जाएगा and strong lineup of batches यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। हाँ जी बिल्कुल अजय, रिकॉर्डिंग अवेलेबल होती है तो आप आज ही ज्वाइन कर सकते हैं, रिकॉर्डिंग आपको अवेलेबल मिलेगी। और आस्क के डाउट फीचर आपको देखने को मिल जाता है, जो भी क्वेश्चन आपका डाउट में है किसी बुक या पीडीएफ में, उसे उसकी फोटो खींचिए, एक क्वेश्चन पर क्रॉप करिए, आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। और अक्टूबर मंथ के ऑफर्स चल रही हैं आपकी, वन ईयर या टू ईयर का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो एडिशनल मंथ भी आपको मिल जाएंगे और प्राइस भी आपका डिस्काउंटेड हो जाएगा E R live code use करने पर। तो ये सारे ऑफर्स हैं आपके। अगर आप कॉम्बो लेना चाहते हो बैंक प्लस एसएससी का तो वो भी आप ले सकते हो। और Unacademy कॉम्बैक्ट एग्जाम आपका हर संडे होता है फॉर स्कॉलरशिप, आप स्कॉलरशिप भी ले सकते हो, नहीं तो एनालिसिस के लिए जरूर कवर करें। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन पर कोड मांगिए तो ERLIVE आप यूज कर सकते हैं। तो now all set, let's crack it. आज के लिए इतना ही कवर करते हैं, मिलते हैं आपके नेक्स्ट सेशन में कुछ शानदार नए क्वेश्चंस के साथ। Thank you very much everyone, bye bye, take care. अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिएगा एंड खुश रहिएगा। Thank you very much.